Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel guys. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं। अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूँगी कि सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। गाइस एक जनरल कलेक्टिव और Timeless रीडिंग है, जितना रेजोनेट करे उतना ही रखिएगा। टॉपिक है गाइस करंट फीलिंग्स, क्या सोच रहे हैं इस वक्त में और क्या कहना चाहते हैं आपसे, क्या मैसेजेस हैं, चलिए देखते हैं हम। ओके गाइस, तो आपके पर्सन इस वक्त में आपसे क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। सबसे पहला कार्ड आया पास्ट लाइफ्स का, तो यहाँ पर पास्ट लाइफ का मैसेज है। ओके, यहाँ पर कोई कंफर्म कर रहा है कि वो यकीन करता है पास्ट लाइफ कनेक्शन पे, ठीक है। मान लीजिए आपने अपने पर्सन से कहा था कि हमारा पास्ट लाइफ कनेक्शन है या फिर कुछ इस तरह की चीज़ें आपने कही थी, तो इन्होंने आपकी बातें डिनाई कर दी थी, आपकी बातें मानने से इनकार कर दिया था, इन्होंने कह दिया था ऐसा कुछ नहीं होता, ये सारी चीज़ें नहीं होती हैं। तो यहाँ पर ये पर्सन एक्सेप्ट कर रहे हैं कि नो, पास्ट लाइफ कनेक्शन होता है और इस चीज़ को ये पूरी तरीके से मान भी रहे हैं। कहीं ना कहीं आपकी प्रेजेंस इस पर्सन को ना सिक्योर फील कराती है, आपकी प्रेजेंस इस पर्सन को ना होमली फील कराती है। इस वजह से इस पर्सन ने ये चीज़ें मानना स्टार्ट कर दिया कि नहीं, पास्ट लाइफ कनेक्शन जैसा भी कुछ होता है। अदरवाइज बहुत ज़्यादा लॉजिकल माइंड के लोग इस चीज़ को बिलीव नहीं करते कि पास्ट लाइफ कनेक्शन होता है। पास्ट लाइफ कनेक्शन में कर्मा भी आता है डियर, और आपका पास्ट लाइफ कनेक्शन में आपका जेन्युइन कनेक्शन भी आता है, ठीक है। कर्मा मतलब ऐसे हो गया कि मान लीजिए किसी व्यक्ति के साथ आपका पास्ट लाइफ में कुछ अच्छा सीन नहीं बैठा था और आपने उसको तकलीफ दी थी, तो वो आपकी लाइफ में इस लाइफ टाइम में कार्मिक बनकर आता है। लेकिन पास्ट लाइफ में आप किसी को बहुत ज़्यादा चाहते थे, आपका कोई बहुत ही ज़्यादा बड़ा you know मैं कहते हैं ना, बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश होती है कि मुझे ये पर्सन मिल जाए, लेकिन किसी किसी you know किसी वजह से, किसी कारण से आपकी उसके साथ मैरिज नहीं हो पाई, कोई चीज़, कोई प्रॉब्लम बन गई या फिर फैमिली नहीं मानी या कुछ भी ऐसा, तो वो एक ख्वाहिश के साथ आप you know आपकी डेथ हुई। और जब आप नेक्स्ट लाइफ में बर्थ लेंगे ना, तो वो ख्वाहिश के साथ आप जन्म लेते हैं, तो वो इंसान आपकी लाइफ में दोबारा आता है जो अधूरी ख्वाहिश आपकी रह गई थी उसको कंप्लीट करने के लिए, ठीक है।
लेकिन कई बार कुछ लोगों के केस में ऐसा होता है कि जो पास्ट लाइफ में हुआ था वही इस लाइफ में भी रिपीट हो जाता है। तो ये डिपेंड करता है, ये हम आकाशिक रिकॉर्ड से जान सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने बोला था आकाशिक रिकॉर्ड के लिए रीडिंग करने के लिए, सो उस रीडिंग को मैं बहुत अच्छे से बनाऊंगी और पाइल्स में बनाऊंगी, ठीक है। सो उसको मैं, आप टेंशन नहीं लीजिए, वो भी आपको बहुत जल्दी मेरे चैनल पर देखने को मिलेगी। जो सेकंड चैनल है साइकिक टैरो Shivi 888, आप उसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर सकते हो कि आकाशिक रिकॉर्ड से हम ये जान सकते हैं, ओके। सो, यहाँ पर आपकी जो पर्सन है तो पास्ट लाइफ का जो कर्मा है वो अच्छा भी हो सकता है और बुरा भी हो सकता है। अच्छा ऐसा कि आप किसी को चाहते थे और वो ख्वाहिश आपकी पूरी नहीं हुई थी, ठीक है, और बुरा ऐसा कि आपको कुछ ऐसा मिल गया था जो आप नहीं चाहते थे, जिसके साथ बहुत जो बहुत टॉक्सिक था आपके लिए, ठीक है, या फिर आपने किसी की लाइफ में टॉक्सिसिटी घोली थी, वो इस लाइफ में कैरी फॉरवर्ड हो गई आपकी, मतलब आप, आपको वो चीज़ भुगतनी पड़ रही है। तो ये दो तरीके से काम करता है। तो आपके जो पर्सन है ना, इनको अगर आपके साथ एक होमली फीलिंग आ रही है, अच्छा फील हो रहा है, आपके साथ इस पर्सन को अच्छी बॉन्डिंग नज़र आ रही है और आपके साथ ही सिक्योर फील कर रहे हैं, इसका मतलब है ना कि मान पा रहे हैं कि पास्ट लाइफ जैसा कुछ होता है। अदरवाइज इस दुनिया में इतने सारे लोग हैं जो आपको नए नए मिलते हैं, सबके साथ तो आपको सेम चीज़ें फील नहीं होती हैं। तो ऐसे ये पर्सन सोच रहे हैं और ये पर्सन ऐसा सोच रहे हैं कि आप बहुत इनोसेंस इंसान हैं, ठीक है, एंड uh, कहीं ना कहीं इस पर्सन ने आपकी इनोसेंस एनर्जी को जज किया है, ठीक है, आपके इनोसेंट नेचर को इस पर्सन ने जज किया है। और you know ये पर्सन ने कई बार आपके साथ ना इस तरह की चीज़ें करने की कोशिश की है। लाइक ऐसा होता है ना कि इंसान आपको अपने लेवल का नहीं समझ रहा है या फिर उसको लग रहा है कि आप में थोड़ी चीज़ थोड़ी कमियां हैं। बेसिकली जब हम अपने लॉजिकल माइंड का यूज़ करते हैं तो हम कमियां बहुत ज़्यादा निकाल रहे होते हैं, ठीक है, हमारा माइंड मतलब लॉजिकल है और हम कमियां बहुत ज़्यादा निकाल रहे हैं, राइट। सो यहाँ पर वो कमियों वाला मैसेज बेसिकली निकल कर आ रहा है गाइस कि आपके पर्सन को ना वो कहते हैं ना कि यहाँ पर मुझे एक स्लोइंग डाउन की एनर्जी नज़र आ रही है, ठीक है। सो आपके पर्सन को ऐसा लगता था कि आप स्मार्ट इनफ नहीं है, ठीक है, मतलब कि आप उतने ज़्यादा इनफ मतलब स्मार्ट नहीं हैं जितने आपको होना चाहिए। स्मार्टनेस की आपके अंदर कमी है, ऐसा आपके पार्टनर को हो सकता है पास्ट में लगता हो, लेकिन आपके जो पर्सन है ना वो इस चीज़ को ऐसा नहीं समझ पाए कि आपका इनोसेंट नेचर है या फिर आपकी इनोसेंस है ये, इसको इस पर्सन ने जज किया है पास्ट में और उस चीज़ के लिए ना ये पर्सन अभी फ़िलहाल में आपको मतलब जैसे देख रहे हैं तो इस पर्सन को ऐसा लग रहा है कि ये चीज़ डेफिनेटली रॉन्ग है। Okay, next we have the outsider का कार्ड है। सो आउटसाइडर कहीं ना कहीं ये चीज़ दिखा रहा है कि ओके uh, तो मुझे ऐसा लगता है कि आप बहुत लंबे टाइम से ही ऐसे रहे हैं, ठीक है, जब आप इस पर्सन से मिले थे तभी से मुझे लगता है आप ऐसे रहे हैं कि आप बहुत ज़्यादा लोगों में घुलते मिलते नहीं हैं और आपकी लाइफ में हमेशा ही ऐसा रहा है कि आप अपनी कंपनी इंजॉय करते हैं या फिर अकेला रहना पसंद करते हैं, ठीक है। लेकिन इस पर्सन को ऐसा लगता था आपको देखकर या फिर इस पर्सन ने हमेशा ऐसा सोचा है कि आपकी ये हरकत गलत है, ठीक है, या फिर आप पता नहीं कैसे ही इंसान है या फिर आप कैसे ही जीते हैं या फिर आप कैसे ही, कई बार क्या होता है ना इंसान हमारे मुंह पे कुछ चीज़ें नहीं बोल रहा होता लेकिन हमारे बारे में सोच रहा होता है। तो जैसे आउटसाइडर का मैसेज दे रहा है इनोसेंस का, लेकिन कि आपके पर्सन को ऐसा लग रहा था कि आप इस दुनिया के हैं ही नहीं, ठीक है, आप कहीं दूसरे प्लेनेट से आ गए हैं जो यहाँ पर आ, पता नहीं किसी तरीके की ज़िंदगी को जीता है। आपने देखा होगा ना, बहुत सारे लोगों को आप देखकर सोचते हो यार ये ऐसे कैसे जी सकता है, ये इस तरीके की ज़िंदगी कैसे जी सकता है, इसको ऐसा फील नहीं होता होगा, इसको वैसा फील नहीं होता। कई लोगों को देखकर आपने ऐसा सोचा होगा अपने मन में, बहुत सारे लोग सोचते हैं, हम भी सोचते हैं जब हम किसी ऐसे इंसान को देखते हैं जिसकी लाइफ बहुत ही ज़्यादा अनप्रेडिक्टेबल होती है और उसको आप देखते हो तो आपको लगता है ये इस तरीके से ज़िंदगी कैसे जी रहा है, कोई ऐसे कैसे जी सकता है। उसी तरीके से ना जब आप जी रहे थे या फिर आप, अ, कोई ये पर्सन, अ, अकेला देख रहे थे या फिर आउटसाइडर की तरह देख रहे थे, तो उस पर्सन को भी लग रहा था कि you know आपके साथ ये पर्सन थे कनेक्शन में, लेकिन ये आपके बारे में ऐसा सोचते थे कि कोई ऐसे कैसे जी सकता है, ठीक है, कोई इतना कटके, इतना समाज, मतलब कटके यानी कि ना फ्रेंड्स हैं, यानी अकेला है ज़्यादातर समय, बहुत ज़्यादा सोशल नहीं है, तो कोई ऐसे कैसे जी सकता है, ठीक है। बट यहाँ पर कार्ड आ रहा है पार्टिसिपेशन का, ठीक है। मैं एक बहुत अच्छी क्वालिटी बताती हूँ, जो भी यूनिवर्स के चोजन वंस होते हैं, ठीक है, जिनको यूनिवर्स ने चुना है डेफिनेटली किसी वर्क के लिए, किसी काम के लिए, उनकी लाइफ में वो वास्तव में जिनको लर्निंग देनी होगी ना यूनिवर्स को, उनको यूनिवर्स लंबे टाइम तक अकेला रखते हैं, लंबे टाइम तक यानी बहुत अकेला रखते हैं। मतलब, अ, आप एक टाइम ऐसे हो जाओगे ना कि आपको खुद ही फ्रेंड्स अच्छे नहीं लगेंगे, या तो वो आपको छोड़ेंगे या आप उनको छोड़ोगे। मतलब आप बहुत लंबे टाइम तक अकेले रहोगे, अकेलापन आपको मिलता ही मिलता है और अकेलापन दिखाता है कि you are the chosen one, ठीक है। यहाँ पर आप एक चोजन वन डेफिनेटली हैं, क्योंकि आपकी यही चीज़ें, यही क्वालिटी यहाँ पर ये दिखा रही हैं, ठीक है। तो आप ये पर्सन जब ये आपको देखते थे ना, क्योंकि ये तो पर्सन हमेशा से सोशल, सोशल रहे हैं, तो इस पर्सन को ऐसा लगा कि कोई ऐसे कैसे ही जी सकता है। लेकिन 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 फाइनली इस पर्सन को पता चला है कि ये ज़्यादा बेटर है, ठीक है। फेक लोगों के साथ रहने से अच्छा अकेला रहो, ठीक है। 40 लोगों को तुमने दोस्त बनाया, 40 में से तीस, पैंतीस, पैंतीस फ्रेंड्स ऐसे हैं जो तुम्हारी सक्सेस से जलते हैं, तुमसे जलते हैं, वो बस तुम्हारे से, तुम्हारे सामने मुंह पर अच्छे हैं, तुम्हारा कुछ अच्छा होता हुआ नहीं देख सकते हैं। उनसे तुम अपनी चीज़ें शेयर करोगे तो वो तुम्हारे तरफ नेगेटिविटी भेजेंगे और जो तुम्हारी लाइफ में ना एक ब्लॉकेज का काम करती है, ठीक है। सो कहीं ना कहीं ऐसे जो लोग होते हैं, ठीक है, सो आपकी लाइफ में ब्लॉकेज क्रिएट करते हैं, तो ऐसे लोगों को अपनी ऑरा फील्ड में जगह देने से अच्छा है कि अकेले रहें, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली नज़र आ रही है। अ, यहाँ पर ऐसा भी नज़र आ रहा है गाइस, इस वक्त में इस पर्सन की लाइफ में भी लोग ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं ले रहे हैं। इस पर्सन को भी कहीं ना कहीं वही सेम फीलिंग आ रही है आउटसाइडर वाली, इनको भी वो चीज़ फील हो रही है यहाँ पर आउटसाइडर वाली, ठीक है। तो ये इस पर्सन की भी करंट की एनर्जी, गाइडेंस तो डेफिनेटली आ रही है इस पर्सन को, और गाइडेंस में कहीं ना कहीं यूनिवर्स इस पर्सन को ये रियलाइज़ कर रहा है कि इतने चालाक हो तुम, तुमने अपनी चालाकी देखी है या नहीं, ठीक है। अभी भी इस पर्सन को ना, इस पर्सन के अंदर वो चीज़ है कि, अम, ये मेरी चीज़ें हैं, ये मत से मुझसे लेना, ठीक है। जैसे गाइडेंस आती है ना तो आपको जब चीज़ें छोड़ने के लिए बोला जाता है तो आप रोने लगते हो कि मुझे चीज़ें छोड़ने के लिए मत बोलो, ठीक है। अब मैंने कई बार बताया कि ऐसी चीज़ों को भी पकड़ कर बैठा रहता है इंसान जो सबसे ज़्यादा उसको नुकसान दे रही है, नुकसान पहुँचा रही है।
तो ऐसे इस पर्सन के अंदर भी फिलहाल की एनर्जी है आपको लेकर, तो इस पर्सन की जैसे धारणा यूनिवर्स ने बदल दी, जैसे यूनिवर्स ने ना आपके, आपके प्रति इस पर्सन की पूरी सोच को ही बदल दिया। जो व्यक्तित्व ये पर्सन अपनी नज़रों में डालकर बैठे थे आपका, वो पूरा चेंज हो गया, ठीक है। और ऐसे ट्रांसफॉर्मेशन यूनिवर्स ही कर सकते हैं। यहाँ पर क्रिएटिविटी का कार्ड आ रहा है, ठीक है, एम्प्रेस कार्ड है यहाँ पे, see this card, empress, divine feminine का कार्ड है। ये कार्ड क्लियर यहाँ पर ये बताने की कोशिश कर रहा है कि आपका जो व्यक्तित्व है इस पर्सन की नज़रों में पूरी तरीके से बदल चुका है। जैसा ये आपको देख रहे थे भोला भाला सा, ठीक है, उससे तो बिल्कुल अलग देख रहे हैं। यहाँ पर ये एनर्जी जो है ना, ये एम्प्रेस की एनर्जी होती है, क्रिएटिविटी का कार्ड है। क्रिएटिविटी मतलब एक क्रिएटर की एनर्जी है। तो मैम क्या क्रिएटर बना जा सकता है, ठीक है, क्या डेस्टिनी को क्रिएट किया जा सकता है, क्या ये पॉसिबल है? हम तो कहते हैं कि सब यूनिवर्स ने किया है। देखिए, जब आप अपनी अल्टीमेट कॉन्शियसनेस में होते हैं तो आप क्रिएटर होते हैं डियर, ठीक है। अल्टीमेट कॉन्शियसनेस में जाने के बाद आप डिसाइड भी कर सकते हैं कि आपको किस पार्टनर के साथ रहना है और किसी, किस पार्टनर के साथ आपको नहीं रहना है, ठीक है। जब आप चेतना में होते हैं ना गाइस, तो इसका मतलब है कि आपने अपनी लाइफ में उन चीज़ों को बहुत पीछे छोड़ दिया है जो चीज़ें आपको बन, आपके लिए बंधन है, ठीक है। जैसे मैंने कर्मा का आपको नियम बताया था कि कर्म में इंसान कब फंसता है, जब वो काम, क्रोध, मोह, लोभ, माया, मत्सर, इन सब चीज़ों में होता है, तब वो कर्म में फंसता है, यानी किसी बैड कर्मा में या गुड कर्मा में। लेकिन जो इंसान ज्ञान के माध्यम से, ज्ञान के प्रकाश से ये जान जाए कि अपनी चेतना में ये समझ जाए कि ये सारी चीज़ें बंधन है, वो ना डर के बहकावे में आए, ना माया के बहकावे में आए, ना काम के बहकावे में आए, ना क्रोध के बहकावे में आए, जिसके जिसके अंदर इस लेवल की हीलिंग हुई हो और वो चेतना की स्तर को समझे, ठीक है, उसके बाद उसको एक कोई भी कर्म आकर्षित नहीं कर पाएगा अपनी तरफ, ठीक है। कर्म आकर्षित होता है या तो आपको कोई लालच आ जाता है, या तो आपके अंदर काम है, क्रोध है, मोह है किसी तरीके का, ये चीज़ें कर्म को आकर्षित कर लेती, गलत काम करने पर मजबूर कर देती हैं, या इसी से आप बहकावे में आकर कोई इस तरीके का काम करते हो। तो जब आप चेतना में होते हो ना, जब हम अल्टीमेट कॉन्शियसनेस बोलते हैं, वहाँ पर आप क्रिएटर हो जाते हो। जो मैं क्रिएटर की अक्सर बात करती हूँ तो आपको लगता है वो क्रिएटर मतलब क्या? क्रिएटर मतलब अल्टीमेट कॉन्शियसनेस में जाना, ठीक है, चेतना का स्तर बढ़ना, ज्ञान प्रकाश उसको कहा गया है। क्योंकि वो जब चीज़ें आपके अंदर होती हैं तो आप किसी चीज़ से अटैचमेंट में नहीं होते हो, आप समझ जाते हो कि यहाँ पर कुछ भी परमानेंट है ही नहीं, हम खुद परमानेंट नहीं हैं, ठीक है। तो इस तरीके के जो लोग होते हैं ना, उसके बाद उनका मैनिफेस्टेशन बहुत बहुत अच्छे तरीके से वर्क करता है। उसका कारण यह है कि उनकी चेतना, उनका शरीर भले इस डायमेंशन में हो, लेकिन उनकी चेतना जो इनका कॉन्शियसनेस है वो इस डायमेंशन का नहीं है, वो अप, इससे ऊपर की डायमेंशंस का है, जहाँ हम कहते हैं five D, six D, seven D, eight D, ठीक है। तो ये डायमेंशंस होते हैं, ये डायमेंशन जो आपने सुना होगा, ठीक है। तो हम कहते हैं कि थ्री डी में रह रहे हैं, तो यहाँ का जो डायमेंशन है, यहाँ की जो मानसिकता है वो अलग होती है, फाइव डी की जो मानसिकता है वो अलग होती है। फाइव डी कोई जगह नहीं है, कोई प्लेस नहीं है, फाइव डी आपकी चेतना का स्तर है, जहाँ पर आपकी बॉडी आज भी इसी मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में है, लेकिन चेतना आपकी फाइव डी से रिलेट कर रही है, ठीक है। उस कॉन्शियसनेस में आप बहुत सारी चीज़ों को लेट गो कर चुके होते हो, फ्री हो गए होते हो, और आपका मैनिफेस्टेशन बहुत तेज़ी से वर्क करता है क्योंकि आपने चीज़ों के पीछे पड़ना छोड़ दिया। लॉ ऑफ अट्रैक्शन कहता है जिस चीज़ के पीछे पड़ना छोड़ दोगे वही चीज़ आकर आकर्षित हो जाएगी, ठीक है। उससे अटैचमेंट छोड़नी पड़ती है, ठीक है ना। तो ये होता है, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें मैं यहाँ पर गाइड करती रहती हूँ, बहुत सारे लोगों को नहीं इंटरेस्ट होता है नॉलेज में, लेकिन यहाँ पर <laughs> आपकी लाइफ में ना सिर्फ करंट फीलिंग्स इंपॉर्टेंट नहीं है, करंट फीलिंग्स इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका अपनी लाइफ में खुद के व्यक्तित्व को निखारना, खुद की, वो क्या कहते हैं उसको, अ, आप खुद के अस्तित्व को जानना कि आप यहाँ क्यों हैं और किस लिए हैं और आप कौन हैं, ये इम्पॉर्टेंट है। सिर्फ ये जानना कि पार्टनर क्या सोच रहा है इज़ नॉट वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। <clears throat> तो ये चीज़ नज़र आ रही है। सो, कहीं ना कहीं आपके पर्सन को आपकी एग्जिस्टेंस रियलाइज़ हो रही है। अब यहाँ पर ना मिरर हो रही हैं चीज़ें। जब आपको आपका अस्तित्व रियलाइज़ होता है, जब आपको आपकी चीज़ें रियलाइज़ होती हैं कि आप कौन हैं, आप क्यों आए हैं, आपका क्या रोल है, तो वही चीज़ आपके पार्टनर जब आपको मिरर करते हैं तो उनको भी ये चीज़ रियलाइज़ होती है कि आखिर आप कौन हैं, आप उनकी लाइफ में क्यों आए हैं, आपका क्या रोल है, ठीक है ना। तो जब आप अपने बारे में सोचते हैं तो प्रकृति आपके बारे में सोचती है। जब आप अपने से हटकर दूसरों के बारे में सोचते हैं और एक कोडिपेंडेंसी में जाते हैं, पूरी प्रकृति आपको पकड़ के you know बाकी लोगों का मुझे नहीं पता, लेकिन जो स्पिरिचुअल जर्नी में है या फिर जो डिवाइन के बहुत ज़्यादा नज़दीक है, उनको ना मतलब चोट मिलती है, उनको गिराया जाता है, उनको ट्रिगर्स दिए जाते हैं जब वो अपने से ऊपर दूसरों के बारे में सोचते हैं। इसका मतलब ये नहीं कि आप अपनी खुशियों के बारे में ही सोचें। सेल्फिशनेस में बताया था, सेल्फ लव में अंतर होता है। सेल्फ लव में प्रायोरिटी आप होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। ऑल्सो यहाँ पर लेटिंग गो का कार्ड है। सो आपके पर्सन ने ना अब ये भी देख लिया कि आपने इस पर्सन को पूरी तरीके से लेट गो कर दिया है। मतलब जो चीज़ें आप पास में कर नहीं पाते थे, इस पर्सन को लेट गो, इस पर्सन को अलग करना, अलग करने का मतलब है कि इस पर्सन को थोड़ा समय दे देना, स्पेस दे देना, वो चीज़ें आप ऑटोमेटिक तरीके से कर रहे हो। तो आपके अंदर काफ़ी ये है गाइस बैलेंस एनर्जी, इतना बैलेंस कर सकते हैं आप, आप अपने आप को। तो आप समझिए कि जो चीज़ों के पीछे आप पास्ट में भागे हैं वो ऑटोमेटिक आएंगी आपकी तरफ। फिर आपका कितना मन है, क्या मन है, उस हिसाब से आप काम करेंगे, ठीक है। सो इनर वर्क आप इम्पॉर्टेंट इसीलिए है क्योंकि वो आपको मैग्नेट बनाता है। अब ये इंसान की खुद की चॉइस होती है कि उसे चेज़र बनना है कि मैग्नेट बनना है, उसे दूसरों के फैसलों पर ज़िंदगी काटनी है या अपना खुद का फैसला लेना है, उसे ज़िंदगी भर दूसरों के टुकड़ों पर जीना है या उसे अपना खुद का एम्पायर क्रिएट करना है। ये तो चॉइसेस हैं गाइस, जैसी आप बनाएंगे वैसी से ज़िंदगी हो जाएगी। बहुत सारे लोग अभी भी कहते हैं, बहुत सारी लड़कियां बहुत कोडिपेंडेंसी में हैं, उनकी शादी के बाद भी चीज़ें ख़राब हुई हैं और इस वजह से भी कोडिपेंडेंसी में, और उनको लगता है सब कुछ ख़त्म हो गया। ये धारणा ही गलत है, इसको हटना चाहिए कि सब कुछ ख़त्म हो गया। जब तक प्रकृति बैठी, परमात्मा बैठे, तब तक कैसे सब कुछ ख़त्म हो गया। ठीक है, आपकी सोच में अगर हार है तो आपको कोई जता नहीं सकता, और अगर आपकी सोच भी परिवर्तित हो जाए, जिसे हम हीलिंग कहते हैं, तो आप कुछ भी अचीव कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपके पर्सन की करंट एनर्जी और ये आपके लिए स्ट्रॉन्ग गाइडेंस है, ठीक है, कि अपने को किसी से कम नहीं आंकने का। <laughs> सो गाइस, ये आप लोगों के लिए रीडिंग निकल कर आई। आई होप आपको ये रीडिंग पसंद आई। रीडिंग पसंद है तो guys please like this video, subscribe my channel. Thank you guys.